नमस्कार, आप देख रहे हैं Policewala Web News. मैं हूँ आपके साथ हर्षिता मिश्रा। वरिष्ठ समाज सेवी शंभू चरण दुबे जी के निज निवास में दोपहर जिले की रसोईया माता और आशा कार्यकर्ता वेतन वृद्धि और नियमितीकरण की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा। रसोई माता आशा कार्यकर्ताओं ने अपनी समस्या के निराकरण के लिए गुहार लगाते हुए बताया कि हमें वेतनमान कम दिया जा रहा है, वहीं नियमितीकरण नहीं दिया गया। वरिष्ठ समाज सेवी शंभू चरण दुबे ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि 24 जनवरी को भरहुत नगर में आम सभा आयोजित की जाएगी, जिसमें कि सतना आने पर शिवराज सिंह चौहान जी को ज्ञापन दिया जाएगा और समस्या निवारण के लिए मांग की जाएगी। अगर समय रहते शिवराज सिंह चौहान ने रसोईया माताओं और आशा कार्यकर्ताओं की मांगों को पूरा नहीं किया तो उनको गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। बड़े दुर्भाग्य की बात है कि रसोईया माता और आशा कार्यकर्ता सड़क पर हैं, उनके परिवार की आर्थिक स्थिति कमजोर है, मगर सरकार कुंभकर्ण की नींद में सो रही है। अब सरकार के खिलाफ ऐतिहासिक आंदोलन होगा, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी शासन, प्रशासन और मुख्यमंत्री महोदय की होगी। शंभू चरण दुबे ने आश्चर्य व्यक्त करते हुए कहा कि आखिर कब तक गरीबों असहायों उनके साथ में शोषण होता रहेगा। मैं गरीबों के सहारों के लिए लड़ाई लड़ता आया हूं और लड़ता रहूंगा, चाहे मुझे उसके लिए जेल भी क्यों न जाना पड़े। बैठक में मुख्य रूप से युवक कांग्रेस लोकसभा अध्यक्ष महसूद अहमद शेरू, सुसज्जित शुक्ला, कौशलेंद्र द्विवेदी, गुरडॉग आदि उपस्थित रहे।
चाहते हैं मुख्यमंत्री से और जब वो आएँगे तो आप उनके सामने कौन सी मांगों का एक वो रखेंगी?
हमारी मांगे हैं कि हमें नियमितीकरण किया जाए, आंगनबाड़ी के समय हमें के समान हमें निश्चित मानदेय दिया जाए और स्वास्थ्य विभाग के जितने भी काम हैं सारे काम हमारे हम लोगों से कराया जाता है। अभी जैसे कोरोना जैसी महामारी में हम लोगों से सारे काम लिए गए हैं, सर्वे हो या कि जो भी बाहर से आ रहा है उनकी सारी व्यवस्थाएँ हम लोग के सर पर छोड़ी। मतलब हम लोग को क्या कोरोना से कोई डर नहीं, हमारे भी बच्चे, हमारा भी परिवार है। अभी भी जो कोरोना का वैक्सीनेशन होना है उसमें भी हम लोग की मतलब पूरी सेवाएँ ली जानी है। इसलिए हम लोग चाहते हैं कि हम लोग को भी आंगनबाड़ी के समान निश्चित मानदेय दिया जाए।
हम लोग को वेतन दिया नहीं जा रहा है साल भर से हम लोग का वेतन रोका जा रहा है और
क्या कारण है जो आप लोगों का वेतन रोका जा रहा है, क्या बताया जा रहा है?
क्योंकि।
हम लोगों को ये बोला जा रहा है कि तुम लोगों का उधर कोई काम नहीं है, इसलिए से आपकी वेतन नहीं आएगी। जिसमें से हमको जुलाई की एक महीने की वेतन आई है, हमको कोई वेतन नहीं मिली। सभी को आधी वेतन मिल रही है, हमको आधी भी नहीं मिल रही है। इसलिए से हमारा ये है, मुख्यमंत्री जी से अनुरोध है कि हमको भी आधी ही वेतन मिली जाए जब तक कोरोना लगा।
रसोईया माताएँ हैं और आशा बहनें हैं जो लगातार पिछले कई सालों से संघर्ष कर रही हैं अपने मानदेय के लिए और अपनी नियमितीकरण की बातों को लेकर। ये रसोईया माताएँ हैं जो दूसरे के बच्चों को पेट भर रोटी देती हैं, आज अपने बच्चों को आज अपने बच्चों को पेट भर रोटी नहीं दे पा रही हैं। आशाएँ बहनें हैं जो समाज का कुपोषण दूर करती हैं, लेकिन उनका कुपोषण दूर नहीं हो रहा। इन्हीं बातों को लेकर हम जिस दिन मुख्यमंत्री सतना आएँगे, हम लोग मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन सौंपेंगे और अगर मुख्यमंत्री जी ने हमारी बहनों की मांगों को पूरा नहीं किया तो निश्चित तौर से अगली बार जब भी वो सतना आएँगे हम उनको उतरने नहीं देंगे और काला झंडा दिखाने का काम करेंगे।
मुख्यमंत्री जी बार बार कहते हैं कि हम इनका मानदेय बढ़ाएँगे, लेकिन वो सिर्फ बातों में ही।
ये कोरी कोरी घोषणाएँ हैं, झूठे वादे हैं जो हम लगातार झेलते आ रहे हैं। उन्होंने पिछली बार षड्यंत्र के तहत पे हमारी आंगनवाड़ी के आंदोलन में अंबेडकर पार्क में जो हमने आंदोलन किया था उसमें उन्होंने आंगनवाड़ी की तनख्वाहें बढ़ाई थी, दस हज़ार की थी, पाँच हज़ार से दस हज़ार की थी। लेकिन इस बात का महत्व मुझे ना मिल जाए, इसलिए उन्होंने मुझे अपने घर से गिरफ्तार करके मुझे जेल भेज दिया था। भोपाल जेल में मुझे अरेस्ट किया था। मैं चाहता हूँ मुझे फिर दोबारा अरेस्ट करें और जेल भेजें, लेकिन हमारी आशाओं को और रसोईया माताओं को उनका मानदेय मिलना चाहिए और उनकी नियमितीकरण होनी चाहिए।
आपका ये संघर्ष कब तक जारी रहेगा?
जब तक इनको हक नहीं मिलेगा तब तक ये संघर्ष हमारा लगातार चलता रहेगा और आर पार की लड़ाई लड़ता रहूँगा, चाहे मुझे कितने भी बार जेल क्यों ना जाना पड़े, कितना भी संघर्ष क्यों ना करना पड़े।